Welcome back to channel. I hope you all guys absolutely fine. So guys, आज इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं इंडियन आर्मी की तरफ से आई हुई न्यू रिक्वायरमेंट के बारे में। ये ऑल इंडिया वैकेंसी और इसमें मेल फीमेल दोनों अप्लाई कर पाएंगे। तो आप सभी से एक रिक्वेस्ट है कि वीडियो को कम्प्लीटली वॉच करिएगा जिससे सब कुछ समझ में आ जाए। और उसके बाद अगर वीडियो आपको पसंद आती तो लाइक कर दीजिएगा, साथ में आगे आने वाली वीडियो की अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। सबसे पहले अपडेट देख सकते हैं आप, 5 जनवरी 2019 का है और यहाँ पे इंडियन आर्मी रिक्वायरमेंट है नॉन टेक्निकल पोस्ट के लिए अप्लाई करना है आपको online. Indian army recruitment 2019 non technical post apply online. चलिए आगे चलते हैं। रिक्वायरमेंट ऑर्गेनाइजेशन आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं इंडियन आर्मी है और साथ में टोटल पोस्ट कभी मेंशन नहीं करता, इंडियन आर्मी not mentioned होता। जो लोग रैली या रिटर्न जो कुछ भी होता है उसे जब क्वालिफाई कर लेते हैं उसके बाद उनका सिलेक्शन होता है। पोस्ट नेम जरूर आप देख सकते हैं, short service commission non technical NCC special entry scheme 46 course है और short service commission non technical की ही GAG entry scheme है। थर्ड मतलब 23 थर्ड काउंसलिंग और शॉर्ट सर्विस कमीशन की तरफ से technical 24th short service commission technical man and women इसमें जो है तो एलिजिबल होंगे। मोड जो है तो आपका अप्लाई करने का ऑनलाइन होगा और कौन कौन who can apply तो ऑल इंडिया कैंडिडेट जो है, ऑल इंडियन कैंडिडेट और मेल फीमेल दोनों टाइप के एलिजिबल होंगे। पे स्केल जो है तो मेंशन नहीं किया जाता है, लेकिन आपको बता दें कि आपकी जो 25,000 यानी कि 25,000 प्लस ही होती है। अब जॉब लोकेशन और एग्ज़ाम सेंटर की बात कर लेते हैं तो वो ऑल ओवर इंडिया में इंडियन आर्मी में कहीं भी दिया जा सकता है। उसके बाद एज लिमिट की बात करते हैं तो not mention, यानी कि अभी जो शॉर्ट नोटिफिकेशन जारी किया गया है उसमें एज नहीं बताई गई। अभी मैं शॉर्ट नोटिफिकेशन आपको दिखाने वाला हूं तो आप लोग समझ जाएंगे। उसके बाद बात कर लेते हैं कि अप्लीकेशन फ़ीस क्या होने वाली है, तो आप लोग देख सकते हैं बिल्कुल फ्री है। एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो आपका जो 12th level में है यानी कि 12th standard वो पास होना चाहिए और PCM physics chemistry math से और 70% मार्क्स होना चाहिए। और साथ में आपको जो है तो अधिक जानकारी के लिए ऑफिशियल वेबसाइट पे जाना होगा, अभी मैं बताता हूँ। इम्पोर्टेंट डेट की बात कर लेते हैं तो NCC special entry के लिए स्टार्टिंग 9 जनवरी 2019 से और लास्ट डेट 7 फरवरी है। साथ में आपका JAG के लिए स्टार्टिंग है 16 जनवरी से, आवेदन लास्ट रहेगा 14 फरवरी 2019। और SSC SSC technical के लिए आपको स्टार्टिंग मिल जाएगी 23 जनवरी से लेकर 21 फरवरी तक। एग्ज़ाम डेट अभी नहीं है, कमिंग सून है, जब भी आएगा कुछ अपडेट तो आपको वीडियो मिल जाएगी। सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो रिटर्न एग्ज़ाम पे सिलेक्शन बेस्ड है। और उसके बाद बात कर लेते हैं आपकी अप्लाई कैसे करना है, तो यहाँ पे आपको कुछ देखने को मिलेगा लिंक वगैरह। यहाँ पे अप्लाई ऑनलाइन का लिंक जो है तो 9 जनवरी को एक्टिव हो जाएगा। और उसके बाद डाउनलोड नोटिफिकेशन का ऑफिशियल के यहाँ पे ऑप्शन है और साथ में यहाँ पे ऑफिशियल वेबसाइट है। तो हम लोग क्या करेंगे, सीधे नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर लेंगे। आप देख सकते हैं नोटिफिकेशन हमारे सामने ओपन हो चुका है।
तो इस नोटिफिकेशन में वही सब चीज़ें मेंशन की गई है, ऑफिशियल वेबसाइट बताई गई, यहाँ पे आप लोगों को ये नोटिफिकेशन मिल जाएगा। और पुरुष और महिला जो है तो सभी लोग एलिजिबल होंगे और सेम टू सेम हिंदी में सभी चीज़ें समझाई गई, आप देख सकते हैं। ये एक शॉर्ट नोटिफिकेशन जारी किया गया है, तो इसको आप लोग देख लीजिएगा। तो उम्मीद है कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो आप लोग वहाँ सिंपली वहाँ से जाके चेक कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।